पुरूपगुण कि खुस्बू में दरवार नहीं होती तुकडों पर पलने वाली कौम बहादुर नहीं होती कई सिकंदर डूब गए वक्त के भवर में कमल में कलम में वो ताकत है तलवार में नहीं होती भाई मंदीज सिंग अबतार तथागर उद्ध को नमर करता हो तो कहते हैं कि आप इने जानते हो दरवाजा खटकटाटे हैं हमारे समाज के वेक्ति से पूछते हैं कि आप इने जानते हो तो हाँ हमारे समाज का व्यक्ति जवाब देता है कि हाँ जानते हैं अंबेटगर है तो उसके कान के नीचे तपाक देशी देते हैं और कहते हैं कि अंबेटगर नहीं अंबेटगर जी कहो तो अपने बाप को बाप कहलाने का जो काम कराते हैं वो ये लोग कराते हैं और सबसे बड़ी बाप नरोड़ा के अंदर जो अंतर राष्टे बहुत समीती ने आज का कारेकरमाजित किया है क्योंकि ये मंच पर जितने भी लोग बैटे हुए हैं मुझ सही जितने भी लोग य जिस तरीके साथ नरोड़ा की भूइं पर आज कारेकरमाजित किया है ये बहुत पड़ी बात है और कहता हूं क्योंकि कौन है ये लोग और कौन है हम लोग जब हमसे लोग पूछने की कोसिस करते हैं तो बताते हैं कि ये जो अरे ये जो ये जो फुले रविदासी पहचान वाले हैं अरे ये जो ये जो उच्छी उच्छी शान वाले और अगली पंक्ति पर एक दिहाद था मौत नहीं नची बात कहने कोश करता हूं कि इतनी हिम्मत इतनी साहस अभी आधरणी उमेश निंगोतम जी बोल रहे थे और कितने अच्छे तरीके कितने जोस पूर्ण तरीक कहां से लाते हो अरे लोग पूछते हैं इतनी खुश मिजाजी कहां से लाते हो अरे साहब को पड़ते हैं हम चैभीम की मुस्कान वाले हैं हम साहब को पड़ते हैं चैभीम की मुस्कान वाले हैं और जब देश में आपसे पूछा जाए कि आपकी क्या उकात है या फिर जब भी आपसे कोई पूस्ता है कि आपकी देश के अंदर क्या ओकार या आपका देश के ये क्या योगदान है तो उन्हें बताने की कोशिश करना कि जब कहीं अमारे ग्यान की बात की जाती है तो हम शंबुक रिसी बन जाते हैं जब कहीं हमारी बक्ति की शक्ति की बात की जाती है तो कहीं ना कहीं मंचंगा कटोती में गंगा करने वाले संश्रोमणी गुरुरविदास आपके समास से पैदा हो जाते हैं जब कहीं बात की जाती है हमारे शोरे की साहस की शक्तिकी तो कहीं ना कहीं सासर मुंदर पार चनल डायर के सीने में गोली दागने वाले शहीर उधम सिंग आपके समा से निकल करके आ जाते हैं जब कहीं बात की जाती है इस देश के अंदर अच्छी शासन व्यवस्ता देने की बात की जाती है या कहें कि इस देश में सबसे अच्छा शासन चलाने की बात की जाती है तो कहीं न कहीं समराण अशोक और बेहन कुमारी मायवती जैसा जो शासन इस्तापित करके दिखा देत जब कहीं के लिए लोगों को मंज तक पहुंचाने की बात की जाती है या इस देश में राजनिती कुदर की बात की जाती है तो कहीं न वर खाश रामारसफ़ आपके समास से निकल करके आ जाते हैं जब कहीं बात की जाती है इस देश के अंदर सबसे बड़ी परिक्षा और थाक आईयेश्टोप करने की बात की जाती है तो कहीं न कहीं आपके घर की लाड़ली बेटी आयेश्टोपर टीना डाभी निकल करके आ जाती है और मित्रो कल परसो एक हमला हुआ आतंगवादी हमला हुआ जब कहीं हमारी राष्टवादिता की बात की जाती है या हमारे अंदर की राष्टवाद की बात की जाती है तो कहीं ना कहीं हमारे घर का लादला बेटा उन्नाव से अजीज जाटव निकल करके आ जाता है और जब कहीं न कहीं हम शंबुक रिसी बन जाते हैं, जब कहीं हमारी पृतिभा की बात की जाती हैं, जब कहीं हमारी पृतिभा की बात की जाती हैं, जब कहीं हमारी पृतिभा की बात की जाती हैं, जब कहीं हमारी शिक्षा की, शक्ति की, बुद्धी की, बल की, विकास की, प्रिंया को सबसे बड़ा समिधान देनी की बात की जाती है या कहें इस देश में सबसे ज़़धा पड़ाया निकल करके आजाते है तो तब कहता हूँ कि वहरे बाबा साथ खमाल कर दिया अरे आज तो इतना बड़ा बड़ा मन चबने लगाया कालीन हमारे नीचे बिछी हुई है और साथ इसाथ हम कुर्सियों पर बैठे हुए है किसके वैसे गुन्नोर से चलके हमारे बीच में लोग आए है मुरादाबाद से भाई विजे सागर जी की पूरी टीम आई है साथ साथ संबल से और आसपास के जिलों से लेकर के दिल ली पूरे भारत के लोग यहां पर आज इखटा हुए हैं किसकी वज़े से सिर्फ बाबा साहब की वज़े से अरे रैंक ते फिरते ते हम जमीन पर तन पर कोई बस्तर ना था और समीधान लिक कर तुमने धमाल कर दिया अरे वहरे बाबा साथ तुमने कमाल कर दिया और एक पंक्ती 1950 से पहले की और एक पंक्ती 1950 से बाद की 1950 से पहले की क्या इस्तिती थी 1950 जीते जाकते मंजी सिंग अफ़तार को देख लेना बताने की कोशिश करता हूँ कि वहरे बाबसाब कमाल कर दिया कुछ भी ना था माला माल कर दिया अरे रेंगते फिरते ते हम जमीन पर तन पर कोई वस्त ना था समीधान लिख कर तुमने धमाल कर दिया अरे कल अरे कल अरे कल गले में मटका कमर पे जाडू थी और अब तो कले में टाईजे में रुमाल कर दिया वहरे बाबो साब तुमने खमाल कर दिया मित्रो जब बाबा साहब ने समीधान लिखा तो लिखने के बाग एक बड़े कांगरेसी नेता उनके पास आए कहने लगे कि अमबेटकर तुमने कोई बड़ा तीर तो मार नहीं दिया है सिर्फ एक देश का समीधानी तो लिखा है त कि राजा रानी की कोक से नहीं बलकि जन्ता के बोट से पैदा होगा तो तब कहता हूँ कि वहरे बाबसाब तुमने कमाल कर दिया और कुछ भी ना था माला माल कर दिया रैंक ते फिरते थे हम जमीन पर तन पर कोई वस्तर ना था और समीधान लिखकर तुमने धमाल कर दिय अरे कल गले में मटका कमर पे जाडू थी अब गले मिटाई जेब में रुमाल कर दिया अरे कल अरे कल जो लोग तुमारी पीट पे चाबुक मारा करते थे अब तो वो भी हलके से आके कह देते हैं मंजीत जैभीम अरे कल अरे कल जो लोग तुमारी पीट पे चाबुक मारा करते थे मारते मारते मनुबाद का थोबडा लाल कर दिया वहरे बाबसाब तुमने कमाल कर दिया और बची कुछी मेरे सम्मान में बजाने की कोशिस करना कि वहरे बाबसाब तुमने कमाल कर दिया कुछ भी ना ठाला- हमाल कर दिया, कल गले में मटका कमर पे जाड़ो थी, अब गले मिटाई जैनलर माल कर दिया, एरे कल जो लोग तुमारी पीट पे चाब उक मारा करते थे, मारते मारते मनुवाद का थोबड़ा लाल कर दिया, एरे कल न हमारे कवी थे, ना शायर थे, ना सिंगर थे, अरे कल, अरे कल ना हमारे C.E.M. थे, ना ड.E.M. थे, और अब तो मंजी सिंग अवतार को भी कवाल कर दिया, वहरे बाबा साब तुमने कमाल कर दिया, और मित्रो एक बात आपको बताने की कोशिश करता हूँ, किसी मंज पर जाता हूँ, तो ए विदेश जाने का मोका मिलता है, तो मित्रो, वहाँ बड़े ही चाव से एक अंग्रे जाता है, शाम को जैसे ही कवी सम्मिलन समाप्त होता है, तो वहाँ वो पूछता है, पूरी दुनिया से 12 कवी और शायर आते हैं, छे देशों के, तो वो पूछता है, कि आप कहां से आये हैं, तो कोई कहता है, कि हम इंग्लेंड से आये हैं, कोई पाकिस्तान से बताता है, और कोई अफगानिस्तान से बताता है, जब मेरे मित्र साती से पूछा जाता है, कि आप लोग कहां से आये हैं, तो मेरा मित्र दभी सी आवाज में जवाब देता है कि हम इंडिया से आए हैं तो मित्रो गर्व से सीना चोड़ा हो जाता है जब वो अंग्रेज साती पूछता है कि आप कहां से आए हो कोई इंग्लेंड, कोई पाकिस्तान, कोई अफगानिस्तान से बताता है मेरे मित्र साथी से पूछा जाता है कि आप लोग कहां से आए हो तो वो कहता है कि हम इंडिया से आए हैं तो मित्रो गर्व से सीना चोड़ा हो जाता है अंग्रेज पर ही चाओ के साथ कहता है कि आप उसी इंडिया से आए हो जहां पर डोक्टर बियार अंबेटगर का जनम जाते हैं और इसी देश के अंदर जब मित्रों बाबासाहब की एक पथर की मूरति को तोड़ा गया है बलकि ये सोचो कि इस देश के करोडों बहुजनों को अंधा बनानी की साजिस की जा रही है जब इस देश में बाबा साहब की मूर्ती को ध्वस्त कर दिया जातिया है तो मातर ये में सोचो कि मातर पत्थर की मूर्ती को तोड़ा गया है बल्कि ये सोचिए कि बाबा साहब की विचारधारा और देश के करोड़ों बहुजनों को मिट्टी में बिलाने की साजिस की जा रही है आप अपना समीधान बचा लो एक इस मंच से एक बात कह करके अपना इस्तान लूँगा एक बात कहने कोश्च करता हूं आप समीधान बचा लो आपका सब कुछ बच जाएगा क्योंकि अगर आपका समीधान नहीं रहा तो शायद आपके नीचे से कालीन भीहट है नित नहीं आतन की घटना रोज उसी पे होती है अरे समीधान की धारा ये समीधान की धारा ये तिल तिल करके रोती है नित नहीं आतन की घटना रोज उसी पे होती है अरे घात करे जो समीधान पर उसका कातिल कौन है इन सारे सवालों पर उसका कातिल कौन है इन सारे सवा तुम सीरा उसको ठोग दो अरे भीमनाव कीजे बोलो इसके अवाज थोड़ी हलकी करो हलकी आवाज करो हलकी मंदी मित्रो अभी देश में आपने देखा कि बार-बार 70 साल हमारी आजादी को हो गये एक estéँ मुद्द्द हाज करके आता है आतंकवाद का आप ने कभी गहंता से विचार किया कि इस देश में आतंकवाद कोछ कोड़ी आखिर आतंकवादी आतंकवाद की इतना क्यों कर देते हैं अगर अपने मनन नहीं किया तो आपको बताने की कोशिस करता हो क्योंकि इस देश के अंदर बार-बार आतंकी हमला इसलिए हो जाता है क्योंकि पिछले 70 साल में हमने अपना बहुजन राजा दिल्ली तक नहीं पहुचा और जिद दिल्ली पे हमारा राजा पहुच जाएगा तो शायद ये आत जाते हैं वह किसान मज़दूरों के घर के बेटे होते हैं उन किसानों मज़दूरों के लिए नेताओं के पास समय होना हो लेकिन इस मंच के माध्यम से पूरे बहुत महुसभ समीति की तरफ से उनको नमन करते हुए एक बात आपके बीच रख करके अपना इस्तान गिरहन क अरे बार बार आतंग की हमले भारत में क्यों होते हैं और रहनुमा बतलाने वाले आखमूद कर सोते हैं अच्छे दिन वाला ये कैसा खेल अनुठा जारी है आतंग की नेताओं का ये मेल अनुठा जारी है देश की रक्षा खातिर जो सीने गोली खाते हैं मजदूर किसान के बेटे हैं वो सेना में जो जाते हैं अरे भारत में आतंग का उस दिन नाम निशा मिट जाएगा और जिस दिन समराट अशोकसा दूजा कोई दिल्ली गदिप आएगा अरे जिस दिन समराट अशोकसा दूजा कोई दिल्ली गदिप आएगा और दो मिनट उनको अपने पुष पर भी करते हुए जिनोंने सहाधत दी और हमारे देश के लिए कुरबान हो गए और मित्रो मैं आपसे अनुरोद नहीं करूँगा कि आप ताली बजाएगे लेकिन आप इस गीत को पुरे ध्यान के साथ सुनिएगा दो मिनट आपसे लेकर करके अपना इस्तान घ्रन करता हूँ बता नहीं कोश करता हूँ कि देश के शहीदो तुमें दिल से सलाम उचा किया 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 तुमें दिल से सलाम उपना तीरंगा नहीं जुक ने दिया ये अपना तिरंगा नहीं जुकने दिया न भारत का विजेरत रुकने दिया क्या गोरे तपसे तेरे बले को पणा देश के शहीदो तुमें दिल से सलाम ठंड तु सहे तो कभी गरम सहे ताकि देश मेरा यह सुख मेरा हे ठंड तु सहे तो कभी गरम सहे ता कि देश मेरा यह सुक में रहे ओ कई कई बिन पिन पानी है जिया न अपना ये दर्द कभी किसी से कहे ओ सुक भी है त्यागा तुने त्यागा है आराम देश के शही दो तुमें दिल से सलाम देश के सहीदो तुमें दिल से सलाम जब बैली जवान अपने घरों पर जा रहे होगे तो सोचो क्या मंजर क्या माहूल रहा होगा क्योंकि बच्चे घर में इंतजार कर रहे होते हैं पापा आएगे, बहन घर में इंतजार कर रहे होते हैं लेकिन आता है तो क्या देश के सैनीक का पार्थि शरीर आता है तो तब कियां अंतिम बंद और अपना अजतान किरना करता हूं कि देश के शही दोंधो तुम्हें दिल से सलाम उचा किया तुम्हें नित्चल लंखियों रच के करें इंतजार पापा पापा कहें बच्चे करें इंतजार बैहना भी द्वारे पे लगाती है गुहार पाप की आखें भी सजल हो गई बूड़ी माने देखा बेटाया है दुआर ओड़ के ती रंगाया भीरती तमाम देश के शहीदो तुमें दिल से सलाम देश के शहीदो तुमें दिल से सलाम